जहाँ तक मेरा मानना है बिल्कुल गलत किया है।
पार्टी को कोई नुकसान नहीं होगा क्योंकि
और अगर इनको सेवा करनी थी बहन जी के साथ चलते सेवा करते, मुझे लगता है अब भी उनके पास में टाइम है कि दोनों मिलकर एक साथ काम करें।
नमस्कार, आप देख रहे हैं National India News और इस समय राजनीतिक गलियारों से सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है। Bhim army के चीफ Chandrashekhar आज़ाद ने खुद की पार्टी का ऐलान कर दिया है और उनके पार्टी का नाम है azad samaj पार्टी, जिसके बाद से राजनीतिक गलियारों में खलबली मची हुई है। इसी मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट के अभिवक्ता मौजूद। आइए जानते हैं इनका क्या कहना है इस मुद्दे पे। तो सर, जिस तरीके से Bhim army के चीफ ने अपना खुद का पार्टी का ऐलान कर दिया है, तो क्या लगता है मायावती के सियासी पारी का ये अंत तो नहीं?
नहीं नहीं, सबसे पहले तो मैं आप सभी को आज हमारे बहुजन के नेता, बहुजनों के नेता कहे जाने वाले मानवर श्री कांशीराम साहब का छियासीवां जन्म दिवस है, उसकी, उसके लिए मैं आपको और सभी देशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं देना चाहता हूं। और उसके अलावा मेरा ये कहना है, कहीं ना कहीं आ, जो आज हमारे चीफ Bhim army के चीफ चंद Chandrashekhar आज़ाद ने जो नई पार्टी बनाई है, इसमें थोड़ा सा जल्दबाजी ज़रूर करी है, लेकिन सभी को फंडामेंटल राइट है, कोई भी हमारे देश में पार्टी बना सकता है। तो अब देखना ये है कि वो कितने सक्सेस होते हैं और उनका कार्य, जैसे कार्य करने की जो क्षमता है वो बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं और ऐसे ही करते रहें।
लेकिन जिस तरीके से मायावती जी का पार्टी है, बहुजन समाज पार्टी जैसे यूपी में है, मैं पूरे भारत में यूपी में उनका बहुत बोलबाला है, तो आपको नहीं लगता वो जैसे बहुजनों के लिए वो लड़ रही हैं, तो ये पार्टी बनने से उनके पार्टी पे मतलब नुकसान नहीं, एक तरह से नुकसान नहीं होगा पार्टी का?
नहीं नहीं, इस पार्टी को कोई नुकसान नहीं होगा क्योंकि बहन जी का वोट बैंक अलग है और इन, इनके साथ जो नया युवा चेहरा है और युवा इनके साथ बहुत जुड़ा है, तो इस तरीके से दोनों की अलग थोड़ी सी विचारधारा है, लेकिन इसमें कोई किसी को नुकसान की बात नहीं होगी।
एक और अभिवक्ता मौजूद है। सर, आपका नाम?
विनय एडवोकेट।
विनय सर, ये बताइए कि मायावती जी, उनका भी बहुजन समाज के लिए बहुत उन्होंने काम किया है, तो उनका विचारधारा और Bhim army के चीफ विचारधारा दोनों तो सेम ही विचारधारा है।
सर दोनों सेम ही विचारधारा है, लेकिन दोनों एक ही परिवार के दो मतलब बंदे हैं, फैमिली मेंबर्स हैं। आप दोनों की अलग अलग रास्तों में जाओगे तो परिवार में टूट तो आएगी। मैं ये मानता हूँ कि जो Chandrashekhar आज़ाद है, इन्होंने Bhim army के चीफ है, इन्होंने जो पार्टी बनाई है, मुझे जहाँ तक मेरा मानना है बिल्कुल गलत किया है। समाज की सेवा तो पार्टी बनाकर या पार्टी ना बनाकर दोनों तरीके से की जा सकती है। आप बहुजन के साथ लेके चल रहे हैं और एक तरह इसमें आज उनकी पूरी मीटिंग अटेंड करके आया हूँ, मैंने देखा कि इसमें बीएसपी के ही जो नेता हैं वही शामिल हो रहे हैं, तो एक ही परिवार के हैं ये, चाहे आज azad samaj पार्टी हो चाहे ये बीएसपी हो, दोनों एक ही परिवार के हैं। अब आप एक ही परिवार को दो अलग रास्तों में ले जा रहे हो तो कैसे समाज का उद्धार हो सकता है? आप मानते हैं? अब उन्होंने अपनी स्पीच में कहा था शिक्षित बनो, ठीक है, मैं मानता हूँ Chandrashekhar एडवोकेट है, वो शिक्षित कर रहे हैं समाज को, लेकिन उसी के साथ साथ तो संगठित करने का बाबा साहब का सपना था, उसको तो अलग कर दिया इन्होंने। संगठित कहाँ हुए? दोनों अलग अलग हो गए हैं। और अगर इनको सेवा करनी थी, बहन जी के साथ चलते, सेवा करते, सेवा करने को कौन मना करता था इनको? लेकिन इनको सत्ता चाहिए तो बिना सत्ता के भी तो सेवा कर सकते हैं, मेरा मानना ये है। और इन्होंने बहुत गलत किया है। हाँ, जैसे कि पहले आज़ादी के टाइम में दो दल होते थे, नरम दल और गरम दल। मेरे हिसाब से तो ये दोनों दल एक जैसे ही हैं, बहन जी वाला नरम दल हो गया, ये गरम दल हो गया। अब हर चीज़ का फैसला गरम दल से नहीं हो सकता, कुछ सोच समझ के उन्होंने अपनी पूरी लाइफ बिता दी राजनीति में रहकर, तो उनसे Chandrashekhar को कुछ सीखना चाहिए था। ये बहुत जल्दबाजी कर रहे हैं और मुझे लगता है इनको अभी थोड़ा टाइम देना चाहिए था समाज के लिए।
लेकिन आपको ये नहीं लगता कि बहन मायावती जी हैं, किसी भी मुद्दे पे उनका मतलब ना कुछ आता है ना रिएक्शन आता है, उतना रिएक्शन नहीं आता जैसा कि Chandrashekhar आज़ाद का आता है। हर जगह वो मौजूद रहते हैं और युवाओं में उनका बहुत, वो बहुत लोकप्रिय हो चुके हैं। युवा भी कहीं ना कहीं चाहता चाहता बहुजन युवा जो है कि हमारा कोई लीडर ऐसा हो जो हर जगह मौजूद रहे, हमारे लिए लड़े, हमारे लिए आए। लेकिन आपको क्या लगता है इसमें?
सर, मायावती जी के सर पे बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं, वो आज से समाज के लिए काम नहीं कर रही, बहुत पुराने टाइम से समाज के लिए काम कर रही है। Chandrashekhar के पास में टाइम तो है, लेकिन उसको मुद्दा सही नहीं मिल रहा कि उसको किस दिशा में जाना है। हर जगह जाकर मतलब कि दंगा टाइप का करना और जेल में चले जाना, नेता का काम ये नहीं होता। नेता का काम होता है सबको एक साथ लेकर चलना है। अगर वो एक साथ लेके तो चल रहा है, लेकिन उसको अलग ही दिशा में लेके जा रहा है, गर्म दल की तरफ। और मुझे लगता है ऐसा नहीं करना चाहिए उसको, क्योंकि अगर समाज को संगठित करना है तो पहले शिक्षित बनाओ। शिक्षित बनाने का काम कर रहा है, लेकिन वो उसको तोड़ भी रहा है समाज को।
समाज।
अब कहीं भी जाता है, Bhim army का चीफ बना दिया, किसी भी प्रदेश का चीफ बना दिया, अब वो क्या करते हैं, मूछें बढ़ाकर और बाइक बुलेट पर निकलते हैं, इससे दंगे फैलते हैं। कुछ नहीं होता, दंगे फैलते हैं। मैंने अपने यहाँ सोनीपत में देखा है, उन्होंने सोनीपत में Bhim army का चीफ बनाया था, उससे उसने क्या किया कि अपनी मूछें बढ़ाकर और बुलेट पर शोर करते हुए निकलता था, उससे दूसरे समाज के लोगों को चिढ़ हो गई और उसको शूट कर दिया। तो ये क्या हुआ, हमारा नुकसान हुआ है। अगर वो शांतिप्रिय तरीके से राजनीति में आना चाहते तो बहन जी के साथ सेवा करिए, पहले सेवा करोगे तभी तो आपको उसका फल मिलेगा, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। तो आज मैं उसकी पूरी मीटिंग अटेंड करके आया हूँ, मैंने देखा कि उसने बहुत गलत किया है, इतनी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए थी, बहन जी के साथ में रहकर उसको समाज की सेवा करनी चाहिए थी, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, तो मैं उसको मानता हूँ बहुत गलत किया। और जो जो उसके साथ थे उसमें मोस्टली बहुजन के कार्यकर्ता ही थे, जो अपने फील्ड में कार्य कर रहे थे। अब आप उन्हीं को ये लेके आ रहे हो, अपनी पार्टी में शामिल कर रहे हो, तुमने नया क्या किया है? समाज नया मांगता है, लेकिन तुमने कोई नया काम नहीं किया है, इसलिए मुझे सही नहीं लगता Chandrashekhar ने जो काम किया है। वो एक एडवोकेट है। आप, मैं एडवोकेट हूँ, मैं समाज की सेवा करता हूँ, मैं मोस्टली पर्सन्स को कई बार उनके पास पैसे नहीं होते, फीस देने के लिए नहीं होते, तो मैं उनका फ्री ऑफ कॉस्ट उनका केस लड़ता हूँ। तो वो क्या केस के थ्रू समाज की सेवा नहीं कर सकता था जैसे मैं कर रहा हूँ? तो मुझे लग रहा है ये गलत किया उसने।
तो आपको क्या लगता है कि अब आने वाले चुनाव में बहुजन समाज का एक और पार्टी बन गया है, एक ही विचारधारा की, तो आपको नहीं लगता ये इससे बीजेपी बीजेपी को बीजेपी जैसी पार्टियां या सपा को ज़्यादा फायदा होगा, क्योंकि बहुजनों का वोट तो अब बट जाएगा, इससे अन्य पार्टियों को फ़ायदा होगा, क्या लगता है आपको?
हाँ बिल्कुल, ये तो है, थोड़ा सा बिखराव होगा समाज में, लेकिन हमारा जो युवा है और हमारा जो समाज है अब जागरूक हो चुका है, वो बिखरने वाला नहीं है।
बहुत
लेकिन अब मेरा एक, मैं आलोक जी की बात काटते हुए कहना चाहूँगा, लेकिन अब उनके पास में दो ऑप्शन हो गए, किसकी तरफ जाएं, तो इसके लिए तो कोई अच्छा सा विकल्प होना चाहिए।
हाँ।
तो मुझे लगता है अब भी उनके पास में टाइम है कि दोनों मिलकर एक साथ काम करें।
हम्म।
अगर अलग अलग रहेंगे तो समाज तो बिखर जाएगा ना कि वो किस दिशा में जाए। तो मेरा मानना यह है कि अब भी सोचे समझे, अभी कुछ नहीं बिगड़ा है, अभी बात वहीं की वहीं है, वो जाएं, अपनी गलती सुधारें और कुछ नया करके दिखाएं।
मतलब हो सकता है आगे चुनाव में गठबंधन दोनों कर ले अपने अपने पार्टी का।
सर गठबंधन करने से फ़ायदा क्या? आप काशीराम जी थे, कभी सीएम नहीं बने, कभी पीएम नहीं बने, लेकिन समाज की सेवा की थी। वो मायावती जी को एक नया चेहरा दिया था उन्होंने समाज को। मायावती जी जैसे समाज का सेवा सेवा कर रही थी और उन्होंने अपना हाथ रखा था उन पे कि तुम सेवा करो, मैं सेवा करता रहूँगा, पार्टी का कार्यकर्ता बन के सेवा करता रहूँगा, लेकिन कोई गलत काम नहीं करना। तो ऐसे ही अगर ये जहाँ मायावती जी के या फिर बीएसपी के कैंडिडेट नहीं थे, वहाँ पर अपने कैंडिडेट उतार सकता था। कोई ज़रूरी नहीं है कि वो सीएम बनने के लिए आप कोई पार्टी अनाउंस करो, पार्टी बनाओ, बिना पार्टी के भी आप सीएम बन सकते हो। तो मेरा मानना यह है।
लेकिन एक तरफ से देखे मायावती के बाद कोई बड़ा चेहरा नहीं है उनके पार्टी में, तो आपको नहीं लगता है कि Chandrashekhar आज़ाद को मायावती बोले कि आप मेरे पार्टी में आ जाओ या मैं आपको चीफ बनाती हूँ, ऐसा कुछ? क्योंकि आने वाले समय में कोई ऐसा चेहरा होना चाहिए।
सर मायावती जी की उम्र कितनी रह गई है? दस साल, आज से ज़्यादा ज़्यादा बीस साल तक वो जीवित रहेगी, लेकिन फिर तो कोई ना कोई आएगा। अब उनके साथ में लग, उन्होंने पूरी ज़िंदगी बिता दी पार्टी के साथ लगकर, आप उनको कैसे छोड़ सकते हैं? आप उनको छोड़ के अलग दिशा में जा रहे हो। मैं नहीं मानता कि आप लोग सही कर रहे हो बिल्कुल भी। आप बहन जी का वैसे साथ दीजिए, कार्यकर्ता बन के साथ दीजिए, कोई ज़रूरी नहीं आप क्या पता मायावती जी पार्टी के प्रमुख रहते हुए आपको सीएम बना दे, तब आप सेवा कर सकते थे। तो ये है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। जैसा अधिवक्ता का कहना है कि साथ में रहकर भी Chandrashekhar आज़ाद देश की सेवा कर सकते थे, बहुजन समाज का सेवा कर सकते थे। उन्होंने पार्टी अलग पार्टी बना के बहुत बड़ी गलती की, क्योंकि बहुजनों का वोट वोट बैंक बढ़ जाएगा, जिसके कारण अन्य पार्टियों को फ़ायदा होगा। तो हमारे साथ बने रहिए, शुक्रिया।
चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और ताज़ा अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।